Hey guys, welcome back to the grammar game. I hope all of you are well. Duniya banane wale kya tere man mein samai। Creator of the world, what went through your mind? तो गाइस देखा आपने, दुनिया बनाने वाले, मैंने दुनिया बनाने वाले को English में बोला क्रिएटर ऑफ the world. पर गाइस मुझे एक बात बताइए, जहां भी banana word use होगा, चाहे वो दुनिया banana हो, चाहे वो Khana banana हो, चाहे वो Makaan, Building, Road banana हो, चाहे वो Rishta banana हो, तो क्या आप हर बार creator of the world use करेंगे? इसी वर्ड को यूज करेंगे बनाने के लिए, क्रिएटर ऑफ the world? नहीं ना फ्रेंड्स, आज की हमारी वीडियो इसी टॉपिक पे है। वर्ड एक ही है, banana. Hindi में तो हम हमेशा banana ही यूज करते हैं, लेकिन English में हम इस एक word banana को अलग अलग वर्ड्स के लिए यूज करते हैं, अलग अलग वर्ड्स English के यूज करते हैं इसी एक word banana को ट्रांसलेट करने के लिए। आइए जानते हैं वो वर्ड्स कौन से हैं। तो गाइस सबसे पहले हम जिस वर्ड को ले रहे हैं वो है Khana banana. Khana banana के लिए हम जिस वर्ड का यूज करते हैं वो है cook और prepare. गाइस आपने देखा होगा बहुत से लोग मेक वर्ड भी यूज करते हैं खाना बनाने के लिए, लेकिन मैं आपको क्लियर कर दूं, cook और prepare बिल्कुल एग्जैक्ट एक्यूरेट वर्ड है खाना बनाने के लिए, और मेक वर्ड हम खाना बनाने के लिए तब यूज करते हैं जब हमें बिना आग के, बिना गैस के खाना बनाना होता है, जैसे कि सैलेड banana, लस्सी banana, मैंगो शेक banana, रायता banana. जब हमें बिना आग के कुछ खाना बनाना होता है वहां पे हम वर्ड यूज करते हैं मेक, और जब हमें गैस के ऊपर खाना बनाना होता है वहां पे हम वर्ड यूज करते हैं cook या फिर prepare. आइए एग्जाम्पल से समझते हैं। मैं सबके लिए खाना बना रही हूं, I am preparing food for everyone, या फिर आप कह सकते हैं I am making food for everyone. दोनों ही वर्ड्स का यूज करके आप इस सेंटेंस को बना सकते हैं। गाइस हमारा नेक्स्ट वर्ड है इमारत banana, Makaan banana, Road banana, पुल banana. इन सब वर्ड्स को हम English में ट्रांसलेट करेंगे सिर्फ दो वर्ड्स से। या तो आप यूज करेंगे कंस्ट्रक्ट या फिर आप यूज करेंगे बिल्ड। ये दोनों ही वर्ड्स ठीक हैं इमारत बनाने के लिए, मकान बनाने के लिए, घर बनाने के लिए, रोड बनाने के लिए, ब्रिज बनाने के लिए, फ्लाईओवर बनाने के लिए, इन दोनों में से किसी एक वर्ड का आप यूज कर सकते हैं। आइए एग्जाम्पल से समझते हैं। इस पुल का निर्माण रोमन्स ने किया था। This bridge was built by Romans.
एक और एग्जाम्पल देखिए, सड़क निर्माण कार्य प्रगति पर है। The road construction work is in progress. ये सेंटेंस तो आपने बहुत बार रोड पे ट्रेवल करते हुए बोर्ड पर लिखा हुआ पढ़ा भी होगा। तो I hope ये वर्ड आपको समझ आ गया होगा कि जब भी हमें सड़क यानी कि रोड, Building, घर, फ्लाईओवर, ब्रिज कुछ भी banana हो तो हम यूज करेंगे वर्ड बिल्ड या फिर कंस्ट्रक्शन। आइए अगला वर्ड समझते हैं। नेक्स्ट वर्ड है हमारा Rishta banana या फिर संबंध banana. Rishta banana या फिर संबंध banana के लिए भी हम बिल्ड का यूज करते हैं। English होगी बिल्ड अ रिलेशनशिप। आइए इसको सेंटेंस में जानते हैं कैसे हम इसको सेंटेंस में यूज करेंगे। उसकी फैमिली मेरी फैमिली के साथ संबंध banana चाहती है। His family wants to build a relationship with my family. I hope ये वर्ड आपको क्लियर हो गया होगा। हमारा नेक्स्ट वर्ड है झूठी कहानी banana. झूठी कहानी banana को हम English में कहते हैं cook अप अ स्टोरी। ये एक वर्ब है जिसकी थ्री फॉर्म्स होती हैं, cook, कुक्ड, कुक्ड। एग्जाम्पल, मुझे पता है ये झूठी कहानी है। I know it's a cook up story. एक और एग्जाम्पल देखिए, झूठी कहानी मत सुनाओ, don't cook up a story. हमारा नेक्स्ट वर्ड है मन banana. मन banana की English होती है मेकअप वंस माइंड। मन banana का मतलब है डिसाइड कर लेना, निर्णय ले लेना, अपना मन बना लो, मेकअप your mind. आइए देखते हैं इसे सेंटेंस में कैसे यूज करेंगे। अपना मन बना लो, हमारे पास ज्यादा समय नहीं है। Make up your mind, we don't have much time. एक और एग्जाम्पल देखिए, अगर मैं मन बना लेती हूँ शादी करने का तो मैं आपको बता दूंगी। If I make up my mind to get married, I let you know. I hope ये वर्ड कहाँ यूज करना है आपको समझ आ गया होगा। हमारा नेक्स्ट वर्ड है Bewakoof banana. Bewakoof banana को हम English में कहेंगे फूल समवन या फिर मेक समवन फूल। एग्जाम्पल, वो माहिर है लोगों को बेवकूफ बनाने में। He is a master at fooling others या फिर he is a master at fooling people. I hope ये वर्ड कैसे यूज करना है आपको समझ आ गया होगा। हमारा नेक्स्ट वर्ड है फिल्म banana. फिल्म banana की English होती है मेक अ फिल्म। मैं एक फिल्म banana चाहती थी जो अन्य सब फिल्मों से अलग हो। I wanted to make a film different from all other films. जो सारी की सारी मूवीज अभी तक बनी है, पिक्चर्स अभी तक बनी है, फिल्में अभी तक बनी है, उनसे अलग हो। I hope ये वर्ड आपको समझ आ गया होगा कि कैसे यूज करना है। हमारा नेक्स्ट वर्ड है बात का batangad banana, to make a fuss. मैं बात का बतंगड़ नहीं बनाती, I do not make a fuss.
हमारा नेक्स्ट वर्ड है तिल का ताड़ banana. English, to make a mountain of a mole hill. Example, इसमें तिल का ताड़ बनाने जैसी कोई बात नहीं थी। It was nothing like to make a mountain of a mole hill. तुम्हें अपना बनाने की कसम खाई है, ये गाना तो आप सबने सुना होगा, लेकिन यहां पर अपना बनाने की English है मेक you mine. इस पूरी लाइन की translation होगी I have made a promise to make you mine, मतलब मैंने कसम खाई है आपको अपना बनाने की। और फ्रेंड्स, हमारा नेक्स्ट वर्ड है बहाने banana. फ्रेंड्स, अब बारी है आपकी, आप मुझे बहाना banana को English में कैसे ट्रांसलेट करेंगे और सेंटेंस में कैसे यूज करेंगे, कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए, ताकि मुझे पता चले कि आप भी इसके English ट्रांसलेट कर सकते हैं या नहीं। अगर आप नहीं कर सकते होंगे तो मैं आपको कमेंट बॉक्स में रिप्लाई करके बताऊंगी कि बहाना banana की English क्या होती है। I hope ये सारे वर्ड्स आपको बहुत अच्छे से क्लियर हो गए होंगे। Thank you, God bless you all.